Okay firstly, मुना और congratulations Thank you, बाई विनि लॉकप अब बाद करो थोड़ा ही बिताए लॉकप की मैं बात करूँ Starting with a real lock-up and winning a reality Lock-up holding that trophy is a big moment for you Tell us something about the feeling, किस तरह की feeling होती है? बिल्कुल आप पे वही feel होता है कि चाहे कुछ भी हो life में आप रुकते नहीं हो और आप गलतियों से सीखते हो आगे बढ़ते हो और जो अचीफ करना चाहते हो वह कर लेते हो कोई भी पतली गली पकड़ के या बड़ी सड़क पकड़ के कैसे भी पकड़ लो बट भागना जरूरी होता है तो भागो और हासिल कर लो किस तरह का रिस्पॉंस मिल रहा है किस तरह का प्यार मिल रहा है बहुत अमेजिंग बहुत अमेजिंग बिलीव नहीं होता है जब लोगों को इस तरह जमा होते हुए देखता हूं हर जगे जहां पर मैं जाता हूं तो बहुत खुबसूरत है यह बहुत प्यार मिल रहा है और मैं चाहता हूं यह बना रहा है और इसके लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और उस मेहनत में काम शुरू हो चुक और मैंने जब लोगों को इस ताधात में देखा तो मेरे लिए वो एक मुमेंट था कि जहां पर मुझे पता चला कि हाँ भाई कुछ तो बढ़िया करके आगे अपन तो वह वाली फीलिंग उस वक्त आई और बहुत मुझेदार फील था और बहुत ऐसम दिल भर गया था कि हां कुछ तो कर दिया और यह जो प्यार कर रहे लोगों की अब जिम्मेदारी है कि इनको बदले में उतना एंटर्टेइन्मेंट दिया जाए जो कि में बात करो तो छो में हमने लगातार आपको देखा है कि आप अपनी मंमी को खाफिनेंज करके आपने जब ट्रोफि उठाइए डे नेक्स जे बहुत मदूस जे किस तरह से अपने अपनी मंमी को बहुत विश्किया और आज अज अगर आपकी ममी रहती तो क्या में भी खुश हो जाते हैं लेकिन वही होता है कि जिन्दगी में सारी चीज़ें नहीं मिलती आपको कुछ चीज़ें होती है जो ले ली जाती है ताकि दूसरी चीज मिले तो आपके लिए उनकी दुआएं जो है वो मेरे साथ है और उसकी वएसे मैं यहां पर हूँ सब कंटेश्टन के लिए आपके लिए कौम सा ऐसा सिक्रेट था जो काफे डिफिकल्ट परस्नली काफे डिफिकल्ट था और अपने उस सोचा दस बार के अगर मैं इफाइ से सम्थिंग अगर मैं यह चीज़ बोलता हो तो बाहर जाके किस तरह से रियाक्त अगर कोई ऐसा था दोनों सीक्रेट जो थे वो दोनों में वही फील था कि उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था बड़ लोग यह सोच लिया था कि जब दीरे दीरे महां पे दो चार चार हफते के बाद पता चलने लगा था कि आप इतने वोकल वो शुस ने और शो ने बना दिया था आपको कि मुझ अबर मैं आपकी बात करूँ आपकी जो होष्ट कंगनामाम उनसे आपका वार्णिंग पहले से काफी लोगों ने स्ट्रॉंग देखा था आप शो के बाद किस सरा से आप कंगनामाम को देखते हो आप मैं कंगनाम को एकदम प्रफेशनल देखता हूं और सब को पता है वो बहतरीन अदागा रहा है बट साथ साथ में एक समझदार सुल्जी हुई इनसान भी है जो हमें वक्त वक्त पे देखने मिली जज्मेंटे पर कभी-कभी उन्होंने जो चीजे कहीं है वो कहीं ना कहीं मैंने उससे कुछ सीखा है उससे कुछ समझ कि अपने अपनी लाइफ म और इस तरह काम किया जा सकता है और जो लोगों को लगता था कि ये दोनों ही बहुत ऑपोजिट है ये शो में बहुत ही ज़्यादा जगने होंगे इनके बीच में तू-तू-तू-तू-तू-तू होंगी बट वैसा कुछ नहीं हुआ इसका रीजन ही है कि हम दोनों अपने-प किसी को भी एक को पिक करना कि कोई मेरे करीब हो बट सारे ही पांच्छे लोग मुझे बहुत अच्छे मिले जिनके साथ मैंने बहुत अच्छा टाइम स्पेंड किया और मुझे इसा दोस में कोई ऐसा इसा इंसा इंसा जिसको आप ये लॉक-प के बाहर कभी ना मिलना पश किसी काफी अच्छी लगी बिलो काफी पसंद आई कि आपको कैसी लगी आप जब बाहर आते हैं काफी वीडियो जा आपके क्या कुछ रिपॉंद मिल रहा कि दोस्ती को मैं बात करो लोगों नो बहुत प्यार दिया और वही होता है कि लोग जब प्यार देते उनके एक एक क्यक्या अधियरं मुझे इघ्मेशरी वी बीगा दिया कि गइजी दॉक inee के मिल रुट पढ पता हूं मैं रील नहीं बना पाता हूं फुल लिपसे नहीं होता निया मा कोशित पहले बहुत करता था बडर एक ताम के बाद मुझे आसा लगने हो लगद के मुझसे रील नह मेशा रही और कोई दमें लॉक अप से जिए हैं के क ए Totally आप हर छीज कर सकते हैं हर dovो कर सकते हैं अजेसे उपले बनाना ओ पेटी बनाना हो चट्नी मसाला कोटना क्या क्या बना है हम लोग पर रुमाल सिले हैं, साडियों की रस्यां बनाई है, तो I think मुझे लगता है कि मैंने महाँ से एक चीज़ वो सीखिए कि कुछ भी आप कर सकते हो, आप जो कर सकते हो, और इतनी सारी चीज़े आना भी आसान है. आप मुनावर को कही ना कही जरूर देख लोगे, जैसे OTT हो गया, YouTube हो गया, हो सकतो TV हो गया, और Cinema Hall भी हो गया, इंशाला, तो जहां भी जाएंगे दिखेंगे, और लाइफ स्टेज पे तो मैं बहुत जल्दी मिलूँगा, कॉमेडी करता हुआ, तो जरूर आईएगा. झाल